तो दोस्तों अब हम नकोदर से जलंदर के और जा रहे हैं यहां से 10 किलोमेटर को रास्ता तो साफ सुत्र है उसके बाद आगे जाके दिक्कत आएगी तो वह हम आपके साथ शेयर करेंगे भात करेंगे चांट करेंगे यहां er जाता हैं कि बाल दोस्तों यहां में खुछा यहां आपके में झाला करेंगे औरो लिंगेंगें बवार्बबकाँ में थब खुड़ा कि आपको दूबना टाइम लगेगा यह नकुदर के पूरी सड़क जलंगर की यहां तक की लास्ट 10 किलोवेटर डिजास्टर और इतने हैवी हैवी स्पार्ट्स हैं कि आप फास्ट ड्राइविंग बिल्कुल बन ना करें अवाइड करें अब कहीं पे भी कोई भी गड़ा आ सकता है और यह इदर भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है सड़क जाड़ी हो रही है और यह हम अब इदर से जा रहे हैं रिजन की सड़क टूटी हुए है और यह सीटी ग्रूप ऑफ इस्टूशन दो किलमेटर यहां से राइट सेड है अगर आप नकुतर से आते हैं तो यह जितने जर्क आपको नजर आ रहे हैं यह सब गड़ों में है अवाइड तो कर रहे हैं बड़ आप करनी सकते हैं कहीं से भी लेके जाओगे तो आप गड़े में जरूर जाओगे और यहां पर सड़क भी छोटी है सिंगल रूड है इसलिए यहां पर ट्रैफिक भी ज़्यादा हो जाता है पोटे करना भी थोड़ा असान नहीं है दोस्तों यह हमारा डिजास्टर पॉइंट शुरू हो चुक है और यह ड़स्ट भी है यहां पर सड़के में टूटी हुए है कटे भी है सब कुछ है और यह हमारे पास आ रहा है वेलकम टू जलंदर का बोड अगर आप देख सकते हैं यह आपको वेलकम टू जलंदर का बोडना जला रहा है तो अब हम जलंदर में एंट्र कर चुके हैं और यहां पर भी जो सड़क है वो सिंग्र टाइप ही है एक गड़ी एटेटेटेप दो गड़ियां होटे करनी तोड़ी सी मुश्किली होती है अब अभी तो थोड़ा ट्रैफिक नहीं है मॉर्निंग में तो एक दिक्कत नहीं आती है बट देर टाइम में काफी ट्रैफिक होते हैं लुबेड़ Onda जिस प्रेब़ डंव, जाने तोपके. अ, 500,000, Dorothy. बीड़बब एक 6.0, बीड़ेडर टेर, बीड़बड. Тबीड़ेग. वेसे तो नकोदर से जलांदर का रास्ता सीधे ही है कहीं पर कोई टर्निंग पॉइंट नहीं आता है ना कोई टोस्त ना लेफ्ट ना राइट और दोस्तो यहापे हम यह बड़ाले चाओक है जहां पर आपको नाका हमेशे मिलेगा झाल नाकाओ कि अध बड़ा है जहां पralड इ mó交लत को चाहिए और दोस्तों यह रविदा शॉंक और दिन के समय है यहां पर बहुत ही ट्रैफिक का बुरा होता है क्योंकि यहां पर ट्रैफिक कंजेशन भी है और लोग ट्रैफिक रूपस इतना फॉलो करते नहीं है रेड आप ग्रिन लाइट बहुत समस्या आती है अब यहां पर आपको मॉर्नी और इवनिंग में काफी ट्राटिक मिलेगा वर्किंग आवर्स में अब यहां पर यह इनकी भी सड़के पूरी टूटी हुई है और इदर भी काम चल रहे है तो यह दोनों साइड की सड़के का बहुत बुरा अला है यहां से नकुदर तक का अब बीच में शयद कोई पाई पेनले डाली है सीवरेज की जहां तो यह पूरी तो इतने में एक ही गड़ी चल सकती है और दूसरी सेट स्कूटर रहे चल सकते हैं कि अब आप कि अब कि सड़क बनने के बाद ही गड़े को दे जाते हैं कि उससे सड़क को तोड़ने में असानी रहती है कि नहीं तो हमें सड़के साब सुत्री कैसे बिलेंगे कि अब 500 meters, leave the roundabout at the 3rd exit. तो दोस्तो हम अब जलंदर पहुँच चुके हैं, यहां से एक राई टन लेंगे और सिधा जलंदर बसर्टी की तरफ सी रास्ता जाएगा. यहां यहां से राई टन लिया और यहां पे अभी कोई ट्राफिक दिया तो आप यहां से सिधा थैंक्स वर वाचिंग लाइक एड सब्सक्राइब पसंद आया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें नहीं भी पसंद आया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करे इपिका प्रफटेगा